Hello friend, welcome to R S study with Mukesh. दोस्तों, इस वीडियो में बात की जाएगी आर आर बी जे से संबंधित जो भर्ती है, मात्र तीस दिन मान के चल सकते हैं, तीस से पैंतालीस दिन, लेकिन आपको तीस दिन का स्टडी प्लान लेके चलना है। इसके अंदर आप किस तरह की तैयारी करें कि आपका क्वालिफाई हो जाए, क्योंकि ये ओनली क्वालिफाई नेचर है, आपको इसमें केवल क्वालिफाई करना है, इसके अंक आपके मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। इसलिए अगर आप ये नियम अब भी आपने तैयारी नहीं की, अगर आज से आप तैयारी शुरू करते हैं तब भी आपको किसी भी बोर्ड को हो, किसी भी कैटेगरी हो, आपको कोई भी रोकने वाला नहीं है कि आप तीस दिन में किस प्रकार जेई प्री की तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने किसी लोको पायलट में सिक्सटी एट अंक प्राप्त किए और ग्रुप डी हाल फिलहाल जो रिजल्ट आया इसमें एट्टी टू। आपको प्रूफ दिखा देता हूँ, उसके बाद में बात करेंगे। यहाँ देख सकते हैं ग्रुप डी की नाम देख सकते हैं, यहाँ पर बोर्ड अजमेर है, फ्रीक्वेंसी करनी जो यहाँ पर registration number, roll number hide किया गया है और शॉर्ट लिस्ट भी हाइड किया गया है। इसमें यस है, ये तो आपको बता देता हूँ, यानी eighty one point four nine two four ये अंक मैंने प्राप्त किए हैं आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद। ये मैंने किस प्रकार की तैयारी की मेरे को इतने यानी क्वालिफाई हो चुका हूँ और आपको तो ओनली इसमें क्वालिफाई होना है जेई में। अब आपको लोको पायलट का जो प्री का एग्जाम है उसका भी स्कोर कार्ड आपको दिखा देता हूँ। ये एल पी टेक्निक्स के प्री का स्कोर कार्ड है दोस्तों मेरा, इसमें मेरे प्रोटेक्ट मार्क आए sixty point two point five five seven zero eight, जबकि नॉर्मलाइजेशन मार्क आए sixty eight point two four six six three. यहाँ देख सकते हैं <coughs> यानी नॉर्मलाइजेशन मार्क लगभग छः अंकों का इंक्रीज हुए हैं और प्रोटेक्ट मार्क है sixty two point five रो आउट ऑफ पचहत्तर में से पैंतालीस पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। ये मेरा स्कोर कार्ड है, आपको कि प्रूफ दिखा रहा था ताकि आपको विश्वास हो जाए कि रियल में जो मैं, मैंने बताया हुआ आपके लिए प्रूफ। अब बात की जाएगी कि अब बात की जाएगी किस प्रकार आप इस तरह अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं और आप जेई की प्री क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि जो जेई की पोस्ट है बहुत अच्छी पोस्ट है। इसमें जो एसएससी बैंक की जो तैयारी कर रहे हैं, खासकर एसएससी की जो तैयारी कर रहे हैं, बैंक पीओ की जो तैयारी कर रहे हैं, वो सारे बच्चों ने इसमें फॉर्म अप्लाई किए, वो बच्चे आपको बाहर कर सकते हैं अगर आपने सावधानी बरती हो, क्योंकि उनको ओनली एग्ज़ाम देना, उन्हें तैयारी से मतलब एग्ज़ाम देगा उसी में उनका इतने हाई अच्छे नंबर आ जाएंगे कि आपको बाहर होना पड़ सकता है। इसलिए आपको किसी भी जोन से फॉर्म भरा है, ओबीसी जनरल है तो सत्तर प्लस तो मान के चलो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन किसी एक दो बोर्ड छोड़ सकते हैं लगभग, लेकिन जिसे चंडीगढ़, इलाहाबाद, भोपाल, अजमेर, कोलकाता, बम्बई, चेन्नई, इन बोर्डों से तो सत्तर प्लस से कम जाने वाला नहीं है ओबीसी अब एस सी एस टी की बात करें तो साठ प्लस का टारगेट आपको बनाकर चलना है। अब तीस दिन आपको मान के चलना है कि तीस दिन मुझे पूरा कंप्लीट करना है। <coughs> जिसे आज से कल से जिस दिन से आप स्टार्ट कर रहे हैं उस दिन से आपको तीस दिन लेके चलना है। आपको या तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लगाना, अगर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज नहीं लगा रखी पहला काम आपको करना है टेस्ट सीरीज। पहला काम करना है आपको टेस्ट सीरीज लगाना। अगर ऑनलाइन लग जाए तो बहुत अच्छा है क्योंकि पेपर ऑनलाइन है। डेली एक टेस्ट आपको करना है। उसके बाद में अगर ऑनलाइन पॉसिबल नहीं है तो कोई सी भी बुक ले आओ जो एल पी और ग्रुप डी से संबंधित क्वेश्चन आए <coughs> वो बुक ला सकते हैं। आपको डेली एक टेस्ट करना तो करना है। सबसे पहले आपको कुछ भी तैयारी नहीं है आपकी, आप बिल्कुल से जीरो से स्टार्ट है, लेकिन डेली आपको एक टेस्ट करना है। कब तक करना है? जब तक आपके तीस टेस्ट नहीं हो जाते। जैसे ये तीस टेस्ट होते हैं उसके बाद अगर आपको टाइम मिल जाता है तो जो तीस टेस्ट के अंदर जीके और साइंस के जो क्वेश्चन है उनको ज़्यादा से ज़्यादा बार बार रिवाइज करना है। जैसे आपको और टाइम मिले तो यानी जब तक आपकी एग्ज़ाम नहीं होती तब तक आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन डेली एक टेस्ट कंप्लीट करना है। तो जी के और साइंस को रिवाइज करना, मैथ को आपको रिवाइज नहीं करना, क्यों जैसे अगले टेस्ट दोगे उसमें आपका रिवीजन हो जाएगा। लेकिन आपको <coughs> जी के को जितने टेस्ट दिए उनको बार बार आपको रिवाइज करना, पहला काम तो ये है। टाइमिंग किस प्रकार सेटल करें, अगर आप मान के चलो छः घंटा डेली पढ़ते हैं, उसमें से ये मान के चलो कि चार घंटा आपको मैथ रीजनिंग, और इसमें से आपको लगभग ढाई घंटा मैथ में देना है और एक से डेढ़ घंटा रीजनिंग में देना। बाकी के दो घंटे आपको जीके और साइंस में देना। अब इस दो घंटे में से भी लगभग आपको चालीस मिनट चालीस मिनट जीके में और एक से डेढ़ घंटा आपको साइंस में देना है। यानी टाइम किस सब्जेक्ट को कितना दें यह भी और अच्छी तरह से आपको बता रहा हूँ। मैं आपको मान के चलता हूँ कि आप आठ घंटे पढ़ रहे हैं, ओके, आठ घंटे अगर छः घंटे के अनुसार भी आप डिवाइड कर सकते हैं कि किस सब्जेक्ट को आपको ज़्यादा टाइम देना है।
यानी 50 परसेंट टाइम आपको मैथ में देना जितना आप पढ़ रहे हैं। दस घंटे पढ़ रहे हैं तो उसका पचास परसेंट यानी पाँच घंटा, तीन घंटे छः घंटे पढ़ रहे तो तीन घंटा, यानी पचास परसेंट आपको जो टाइम है वो किसमें देना, मैथ में देना। उसके बाद में आपको अगर डेली एक सोल्ड पेपर निकल निकाल रहे हैं तो आपको जिस <coughs> टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही उसे हल करें। लगभग आप 20 परसेंट टाइम इसमें दे सकते हैं। अब रीजनिंग में 15 परसेंट टाइम दे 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 वो वो भी बहुत हो सकता है अगर आपकी पहले से तैयारी है। आपके पास पैंसठ प्रतिशत हो चुका है, आपको 20 परसेंट टाइम देना है साइंस में और बाकी का 15 परसेंट टाइम आपको देना है जीके। जीके में करंट ओल्ड सब आ चुका है इसके अंदर। अगर आपकी रीजनिंग पहले से ही है तो आप उसी टॉपिक को हल करें जैसे आप टेस्ट करते हैं, उस टेस्ट में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है उसी टॉपिक को रिवाइज करें, अदरवाइज आप इस टाइम को और में दे सकते हैं। अब किस प्रकार आठ घंटे का मतलब है चार घंटे आपको मैथ पढ़ना है, इसका बीस परसेंट निकाल सकते हैं। इसी प्रकार इसका पंद्रह परसेंट निकाल सकते हैं और पंद्रह परसेंट इसका निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार आप अपना टाइम सेटलमेंट करें कि <coughs> आपको कम से कम मेहनत में अच्छे अंक प्राप्त हों और आपकी प्री क्वालिफाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको खासकर मैथ पर तो विशेषकर ध्यान देना है और जितने टॉपिक हैं अगर आपसे कवर नहीं होते हैं तो आप जैसे टेस्ट करोगे उसके अंदर सारे टॉपिक कवर हो जाएँगे, यानी हंड्रेड परसेंट टॉपिक कवर हो जाएँगे टेस्ट के अंदर। जैसे आप टेस्ट देते हैं उसके बाद में जिस टॉपिक में आपको मैथ में प्रॉब्लम आ रही है उस टॉपिक के लगभग एक टेस्ट के बाद पंद्रह से बीस क्वेश्चन करें। जैसे अगले टेस्ट में जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है उसके पंद्रह से बीस क्वेश्चन करें। इसी प्रकार आप तीस दिन तक यह रोटेशन रखोगे तो मैं गारंटी कहता हूँ आपको कोई नहीं रोकेगा। मेहनत से अच्छा है कि आप एक अच्छा स्टडी स्टडी प्लान रखें तो आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। ये मेरी गारंटी है। जो मैंने ये नियम फॉलो किया इसी तरह किया था कि किस प्रकार आपको मैंने लगभग सत्तर से अस्सी टेस्ट दिए थे एलपी टेक्नीशियन और ग्रुप डी से एग्जाम के पहले। अगर आप तीस से चालीस टेस्ट दे लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूँ प्री क्वालिफाई होने से आपको कोई नहीं रोकने वाला। आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, किसी से, लेकिन जिस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है टेस्ट में उस टॉपिक से संबंधित आपको जो टाइम दे रखा उस पर ज़्यादा फोकस करना। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करें।
अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और और भी अच्छा लगे तो इसे शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को भी इसके बारे में पता चले। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू.